haryana सरकार में स्वास्थ्य विभाग का जिम्मा मिलते ही स्वास्थ्य मंत्री Arti Rao एक्शन मोड में हैं। इसी क्रम में पंचकूला के सेक्टर 1 पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस में स्वास्थ्य विभाग, आयुष विभाग और मेडिकल एजुकेशन विभाग के अधिकारियों के साथ मंत्री ने एक अहम बैठक की। इस बैठक में तीनों विभागों के अधिकारी मौजूद रहे और स्वास्थ्य मंत्री के द्वारा कई अहम मुद्दों पर चर्चा की गई। इसके साथ ही दीपावली के पर्व को देखते हुए स्वास्थ्य मंत्री ने आदेश दिए हैं कि अगर फूड प्रोडक्ट्स में किसी प्रकार की मिलावट पाई जाती है तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी।
फूड प्रोडक्ट्स हैं और उसके साथ साथ हमने ये कहा है कि हमें स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए अगर मिलावट कहीं पाई जाती है, स्पेशली दिवाली के दौरान। और हमारे अस्पतालों में जो बर्न यूनिट्स हैं वो भी रेडी होने चाहिए क्योंकि दिवाली में हादसे हो जाते हैं। तो हम प्रिपेयर्ड हैं और डिपार्टमेंट पूरी तरह प्रिपेयर्ड है कि आने वाले वक्त में ऐसी चीज़ें ना हो।
हरियाणा के सरकारी अस्पतालों में डॉक्टरों की कमी पर भी स्वास्थ्य मंत्री Arti Rao ने क्या कहा है, वो भी सुनिए।
जी, इस पे भी चर्चा हुई है और आने वाले वक्त में हम ढूंढ रहे हैं कि हमें बेहतर से बेहतर डॉक्टर जो वहाँ रुकें, ये ना हो कि हमारे डॉक्टर हम डाल दें वहाँ पे और फिर वो बोलें कि देखो हमें अपने और कहीं और जाना है। तो हमें ऐसे डॉक्टर चाहिए जो अपने लोकल डिस्ट्रिक्ट लेवल हॉस्पिटल्स में काम अच्छा करें।
वहीं प्राइवेट अस्पतालों की मनमानी पर बोलते हुए कहा कि ऐसे अस्पतालों पर सख्त से सख्त कार्रवाई होगी।
सबसे पहले कि जो आयुष्मान कार्ड लेकर जाते हैं उनको कभी कभी जगह नहीं मिलती अस्पतालों में। साथ साथ जो चार्जेस, वो जो एक्स्ट्रा चार्जेस कर रहे हैं उन पे सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि अगर हमने बना रखा है कि इस रेट पे जांच होनी चाहिए और उससे ज़्यादा ले रहे हैं तो ये गलत है। तो आने वाले वक्त में हम इस पर कार्रवाई ज़रूर करेंगे।
बता दें, दीपावली में होने वाले हादसों को लेकर भी स्वास्थ्य विभाग ने अपनी तैयारियां पूरी कर ली हैं। Surya Samachar के लिए पंचकुला से तारा ठाकुर की रिपोर्ट। हरियाणा सरकार में स्वास्थ्य विभाग का जिम्मा मिलते ही स्वास्थ्य मंत्री Arti Rao एक्शन मोड में हैं। इसी क्रम में पंचकूला के सेक्टर 1 पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस में स्वास्थ्य विभाग, आयुष विभाग और मेडिकल एजुकेशन विभाग के अधिकारियों के साथ मंत्री ने एक अहम बैठक की। इस बैठक में तीनों विभागों के अधिकारी मौजूद रहे और स्वास्थ्य मंत्री के द्वारा कई अहम मुद्दों पर चर्चा की गई। इसके साथ ही दीपावली के पर्व को देखते हुए स्वास्थ्य मंत्री ने आदेश दिए हैं कि अगर फूड प्रोडक्ट्स में किसी प्रकार की मिलावट पाई जाती है तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी।
फूड प्रोडक्ट्स हैं और उसके साथ साथ हमने ये कहा है कि हमें स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए अगर मिलावट कहीं पाई जाती है, स्पेशली दिवाली के दौरान। और हमारे अस्पतालों में जो बर्न यूनिट्स हैं वो भी रेडी होने चाहिए क्योंकि दिवाली में हादसे हो जाते हैं। तो हम प्रिपेयर्ड हैं और डिपार्टमेंट पूरी तरह प्रिपेयर्ड है कि आने वाले वक्त में ऐसी चीज़ें ना हो।
हरियाणा के सरकारी अस्पतालों में डॉक्टरों की कमी पर भी स्वास्थ्य मंत्री Arti Rao ने क्या कहा है, वो भी सुनिए।
जी, इस पे भी चर्चा हुई है और आने वाले वक्त में हम ढूंढ रहे हैं कि हमें बेहतर से बेहतर डॉक्टर जो वहाँ रुकें, ये ना हो कि हमारे डॉक्टर हम डाल दें वहाँ पे और फिर वो बोलें कि देखो हमें अपने और कहीं और जाना है। तो हमें ऐसे डॉक्टर चाहिए जो अपने लोकल डिस्ट्रिक्ट लेवल हॉस्पिटल्स में काम अच्छा करें।
वहीं प्राइवेट अस्पतालों की मनमानी पर बोलते हुए कहा कि ऐसे अस्पतालों पर सख्त से सख्त कार्रवाई होगी।
सबसे पहले कि जो आयुष्मान कार्ड लेकर जाते हैं उनको कभी कभी जगह नहीं मिलती अस्पतालों में। साथ साथ जो चार्जेस, वो जो एक्स्ट्रा चार्जेस कर रहे हैं उन पे सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि अगर हमने बना रखा है कि इस रेट पे जांच होनी चाहिए और उससे ज़्यादा ले रहे हैं तो ये गलत है। तो आने वाले वक्त में हम इस पर कार्रवाई ज़रूर करेंगे।
बता दें, दीपावली में होने वाले हादसों को लेकर भी स्वास्थ्य विभाग ने अपनी तैयारियां पूरी कर ली हैं। Surya Samachar के लिए पंचकूला से तारा ठाकुर की रिपोर्ट।